Hello everyone and welcome back for the last session of median, Madhika और या माध्यांक। Madhika में आज मैं आपको कुछ स्पेशल केसेस कवर करवाऊंगी। सिर्फ आज मैंने प्रैक्टिकल ही कवर किया है, कोई थ्योरी कवर नहीं की है। सिर्फ दो तीन क्वेश्चंस हैं जिनके बेसिस पर हम देखेंगे कि किस तरीके से Median के केस में कुछ स्पेशल केसेस के क्वेश्चंस हमें मिल सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन, आपको क्लास इंटरवल दिया हुआ है 45 to 49, 40 to 44, 35 to 39, 30 to 34, 25 to 29, 20 to 24, 15 to 19 and 10 to 14। अगर आप ध्यान से देखो इस क्वेश्चन को तो एक तो आपकी ये सीरीज जो है वो क्या है, इंक्लूसिव। अगर आपको ध्यान हो तो हमारी लोअर लिमिट्स और अपर लिमिट्स जो हैं वो बराबर नहीं है, ठीक है। दूसरा केस देखो क्या है कि ये जो सीरीज आपको दे रखी है ना वो डिसेंडिंग ऑर्डर में दे रखी है। हमने बोला था ना कि हम आरोही या अवरोही क्रम में अरेंज कर सकते हैं सीरीज को, तो नॉर्मली जो हम क्वेश्चन करते थे उसमें 10 टू 14, 15 टू 19, ये 20 टू 24, ये इस तरीके से आता था, लेकिन इस बार हमें उल्टा दिया हुआ है। तो देखो ध्यान से कि इन क्वेश्चंस को कैसे करेंगे। हमने लास्ट video में समझा था कि इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव सीरीज में कन्वर्ट करना जरूरी है, और किस तरीके से कन्वर्ट किया जाता है कि एक क्लास की जो अपर लिमिट है, हमने बोला था वो दूसरी क्लास की लोअर लिमिट के बराबर आनी चाहिए। अब ये बराबर नहीं है, वन का डिफरेंस है। ऐसे नहीं देखना, ऐसे देखने तब था जब हमारी सीरीज सीधे तरीके से थी, लेकिन इस बार क्योंकि हमें सीरीज दूसरे तरीके से डिसेंडिंग ऑर्डर में दे रखी है तो इसलिए अब हम इस तरीके से चेक करेंगे कि ये हमारी क्लास है, ठीक है, ये हमारी क्लास इंटरवल्स हैं। तो इस तरीके से ये हमारी, यहां से क्वेश्चन शुरू करते हैं अगर, तो ये हमारी अपर लिमिट है और ये अपर लिमिट ये लोअर लिमिट के बराबर नहीं है, वन का डिफरेंस है सब में, 19 20 में, 24 25 में, 29 30 में। तो इसलिए हाफ, वन का हाफ करेंगे, लोअर लिमिट्स में से उसे माइनस करते चले जाएंगे और अपर लिमिट्स में उन्हें ऐड करते चले जाएंगे, तो हमारी जो एक्सक्लूसिव सीरीज है वो कुछ इस प्रकार से बन जाएंगी। अब एक्सक्लूसिव सीरीज हमारी कुछ इस प्रकार से बन गई है। फ्रीक्वेंसी हमें दे रखी है, हम क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी कैलकुलेट करेंगे। अब याद रखना क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी भी ऊपर वाली नहीं सेम लिखनी है, क्योंकि हमें क्वेश्चन उल्टा दिया हुआ है, तो हमने क्या करना है, हमने नीचे वाली सबसे लास्ट वाली फ्रीक्वेंसी सेम लिखनी है, फिर उसके बाद एड ऑन करते चले जाना है, यानी कि three plus five eight, eight plus four twelve, twelve plus seven Nineteen, nineteen plus eight twenty seven, twenty seven plus six thirty three, thirty three plus four thirty seven, thirty seven and three forty. ठीक है, तो आई होप कि यहाँ तक का आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चेक कैसे करते होते थे कि हमारी एफ का जो टोटल है वो हमारी C F, last C F के बराबर आना चाहिए। तो you can check कि एफ का टोटल 40 है और सी एफ यहाँ पर लास्ट जो है वो 40 आ रही है। देखो ये मैं क्वेश्चन आपको इसी तरीके से इसलिए समझा रही हूँ क्योंकि कई बार बच्चे इसी तरीके से अटेम्प्ट करना शुरू कर देते हैं। हम इस क्वेश्चन को अगर चाहते तो डिसेंडिंग से असेंडिंग ऑर्डर में कन्वर्ट कर कर भी कर सकते थे, तो कुछ फर्क नहीं पड़ना था, जैसा हमने समझा हुआ है बिल्कुल उसी तरीके से क्वेश्चन सॉल्व हो जाना था। लेकिन अगर हम इसे इसी तरीके से इसी पैटर्न में सॉल्व करते हैं तो किस तरीके से सॉल्व होगा ये आपके लिए समझना बहुत जरूरी है, क्योंकि हल्का सा डिफरेंस है। अब देखो एम कहाँ लाई करेगा, क्योंकि कॉन्टिन्यूअस सीरीज है, सतत श्रृंखलाएँ हैं, तो एम लाई करेगा एन अपॉन टू में, N plus one upon two में नहीं करेगा। तो N upon two, N is forty, forty upon two यानी कि ट्वेंटियथ आइटम, कौन सी आइटम आएगी, ट्वेंटियथ, ट्वेंटियथ आइटम। अब ट्वेंटियथ आइटम अगर हम देखते हैं तो हमारी सी एफ देखो ध्यान से, क्योंकि हम सी एफ के अकॉर्डिंगली एंटर करते हैं, यहाँ तक 19 है और यहाँ इसमें ट्वेंटियथ कवर हो रहा है, तो हम इसमें एंटर करेंगे, ये हमारी Median क्लास बन जाएगी और फ्रीक्वेंसी यहीं पर लिखी हुई है तो मैं इसके सामने वाली फ्रीक्वेंसी लेती होती हूँ। ठीक है, अब देखो Median, Median का फॉर्मूला एल वन यानी कि lower limit plus N upon two minus C F upon F multiply by I. देखो एफ वही रहेगी Median क्लास के सामने वाली, लेकिन जो हम असेंडिंग ऑर्डर में क्वेश्चन करते होते थे उसमें हम क्या कहते थे कि सी एफ एक ऊपर वाली लेनी है। अब क्योंकि क्वेश्चन हमारा डिसेंडिंग ऑर्डर का है तो इसलिए हमने जो सी एफ लेनी है वो एक ऊपर वाली नहीं लेनी, हमने वो एक नीचे वाली लेनी है। तो इसलिए हमारा जो फॉर्मूला है उसके अकॉर्डिंगली अगर हम फिल करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारा क्वेश्चन बन जाएगा। लोअर लिमिट 29.5 है, एन अपॉन टू यानी कि 20 है, सी एफ ये वाली लेंगे 27 के नीचे वाली 19 अपॉन एफ, एफ हमारे पास Median क्लास के सामने वाली होती है 8, और क्लास इंटरवल हमारे पास इनके अकॉर्डिंगली चेक करो 29.5 और 34.5 में कितना डिफरेंस है, 5 का डिफरेंस है, तो हमारे पास यहाँ पर 5 आ जाएगा। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 29.5 then one upon eight multiply five, इसको सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारे पास Madhika की वैल्यू यानी कि Median की वैल्यू निकल आएगी। तो I hope कि ये डिसेंडिंग ऑर्डर वाला केस आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से सॉल्व करना है, हल्का सा ही इसमें फर्क है।
अब फिर से देखिए एक और स्पेशल केस जिसमें हमें Median दे रखा है, हमें एफ की वैल्यू निकालनी है। अब एफ कहाँ है देखो क्वेश्चन में ध्यान से, हमें क्लास इंटरवल दे रखा है 0 टू 10, 10 टू 20, 20 टू 30, 30 टू 40, 40 टू 50। अब फ्रीक्वेंसी अगर हम ध्यान से देखें तो हमें 5, 8 एंड एफ, अब ये एफ है जिसकी वैल्यू हमने निकालनी है, एफ 16 एंड 6। अब देखो हम सी एफ निकालते हैं, इस बार क्वेश्चन भी सही ऑर्डर में, वही असेंडिंग ऑर्डर में हमें गिवन है। हम देखेंगे कि हमने सी एफ निकालनी है तो सी एफ कैसे निकालेंगे, ऊपर वाले से ही इस बार शुरू करेंगे, 5, 5 प्लस 8 13, 13 प्लस एफ, अब नहीं पता तो 13 प्लस एफ ही लिखेंगे। 13 प्लस एफ में 16 जोड़ेंगे तो 29 प्लस एफ बनेगा। 29 प्लस एफ में जब 6 जोड़ेंगे तो 35 पॉइंट एफ बने, सॉरी 35 प्लस एफ बनेगा। तो इस तरीके से ये देखो फिर से अगर हम एफ का भी टोटल लगाएँ तो हमारा ये वाला टोटल हमारी लास्ट वाली सी एफ के बराबर आ रहा है। अब देखो बहुत ही ध्यान से समझना, अब हमने आइडेंटिफाई करना है कि हमारी Median क्लास कौन सी है। Median देखो आपको क्या दे रखा था, 28। अगर Median 28 है तो इसका मतलब वो किसके बीच में लाई कर रहा है, 20 टू 30 के बीच में, ठीक है, 28 बीच में आएगा ना इनके, तो इसलिए ये 20 टू 30 हमारी Median क्लास बन जाएगी। अब Median क्लास आपको पता चल गई तो आपको पता है कि फ्रीक्वेंसी हमने बिल्कुल सामने वाली लेनी होती है और क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी हमने एक ऊपर वाली लेनी है, क्योंकि इस बार असेंडिंग ऑर्डर वाला केस ही है। तो हम ये चीजें आइडेंटिफाई करने के बाद हमारा फॉर्मूला लिखेंगे जो कुछ इस प्रकार से है, जिसे हम हर बार अभी तक डिस्कस कर रहे हैं। हम इसके अकॉर्डिंगली हमारी इंफॉर्मेशन फिल करेंगे। तो Median हमें 28 दिया हुआ है, लोअर लिमिट इस Median क्लास में से देखो 20 है, देन एन अपॉन 2। अब एन क्या होता है, एन का मतलब समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी होता है, समेशन ऑफ फ्रीक्वेंसी 35 प्लस एफ है, तो 35 plus F upon 2 minus C F देखो 13 है तो 13 फिल करेंगे, divided by F, F F ही है तो एफ का एफ ही रहेगा यहाँ पर, मल्टीप्लाई बाय जो क्लास डिफरेंस है वो 20 टू 30 यानी कि 10 आएगा। अब देखो ध्यान से, जब हम इसे सॉल्व करेंगे ये 20 इस साइड जाएगा और 28 में इसे माइनस होगा और इधर रिमेनिंग हमारे पास अभी ये बचेगा। फिर देखो ध्यान से कि ये एफ जो है वो इधर की तरफ जाएगा और ये 8 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 8एफ बनाएगा, और यहाँ पर हमारे पास अब ये जो न्यूमरेटर में चीज थी ऊपर थी रकम 35 plus F upon 2 minus 13 हमारे पास वो बचेगा, और अभी इस मल्टीप्लाई 10 को हम बाहर ही रखेंगे। अब हम अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ध्यान से देखो हम किस तरीके से सॉल्व करेंगे।
इसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेंगे तो यहाँ टू है, वन आ गया, ऊपर थर्टी फाइव प्लस एफ है तो वो सेम आ जाएगा, यहाँ थर्टीन के नीचे वन है, और अगर हम इसे सॉल्व करेंगे एलसीएम लेके तो यहाँ ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। Then eight F is equal to thirty five plus F minus twenty six upon two multiply by ten. अब क्योंकि ये डिनोमिनेटर में है तो ये इसको कट कर सकता है, यहाँ फाइव आ जाएगा और ये पूरी की पूरी रकम जो है वो नेक्स्ट केस में फाइव से मल्टीप्लाई हो जाएगी। Thirty five multiply five one seventy five plus का एफ जब फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो प्लस का फाइव एफ बनाएगा और माइनस का ट्वेंटी सिक्स जब फाइव से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का वन थर्टी बनाएगा। अब जैसे आप मैथ्स में सॉल्व करते थे बिल्कुल इसी तरीके से कि एफ एक साइड कर लो तो एफ इधर गया, वो एट में से माइनस हो जाएगा और वन सेवेंटी फाइव और वन थर्टी का डिफरेंस यहाँ आ जाएगा और कुछ इस तरह से एफ की वैल्यू निकल आएगी। तो I hope कि आपको ये जो मैंने आज कवर करवाया है ये एफ फ्रीक्वेंसी, Missingfrequency निकालने वाला केस, जिसमें सिर्फ एक ही Missingfrequency निकालनी है, आपको ये भी समझ में आ गया होगा। एक और क्वेश्चन मैंने इसी तरीके का कवर किया है, कुछ इसी तरीके का Missingfrequency वाला, जिसमें आपको क्लास इंटरवल कुछ इस तरह से दे रखी है, फ्रीक्वेंसी भी आपको दे रखी है और इसमें भी एक एफ मिसिंग है। तो सी एफ हमने निकाला जिस तरह से हमने पिछले क्वेश्चन में निकाला था, बिल्कुल उसी तरीके से। अब फिर से देखिए आपको Median फिफ्टी दे रखा है तो इसका मतलब फिफ्टी टू सिक्सटी, जब एक्सक्लूसिव सीरीज है तो फिफ्टी टू सिक्सटी इस वाले में लाई करेगा, इस वाले में लाई नहीं करेगा। एक्सक्लूसिव सीरीज का मतलब यही है कि जो अपर लिमिट है वो उस पर्टिकुलर डिजिट को एक्सक्लूड कर रही है, बाहर निकाल रही है, उसे कवर नहीं कर रही है। तो इसलिए फिफ्टी टू सिक्सटी इसमें कवर कर, किया जाएगा, गलती से भी इसमें कवर मत कर लेना, ठीक है। अब नेक्स्ट देखो, Median क्लास है, वही हमारे पास फॉर्मूला है, सिर्फ हमने फॉर्मूले को फिल किया है और कुछ नहीं है। Fifty is equal to lower limit fifty ही है, एन अपॉन टू है क्योंकि एन हमें अभी नहीं पता तो एन अपॉन टू है, माइनस एफ, सी एफ जो है वो एक ऊपर वाला लेते होते हैं और एफ जो है वो सामने वाला फिफ्टीन है। तो कुछ इस तरीके से फिल होगा, मल्टीप्लाई बाय टेन होगा। अब सॉल्व करेंगे तो यहाँ फिफ्टी इधर जाके ये माइनस हो जाएगा तो फिफ्टी माइनस फिफ्टी जीरो आ गया। N upon two minus sixteen plus F plus F अभी भी अंदर ही रहेगा ब्रैकेट में जो सी एफ वाला है हमारा, डिवाइडेड बाय फिफ्टीन मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। अब आपने ये मैथ्स में रूल किया हुआ है कि अगर एक साइड पर मल्टीप्लाई का जो हो वो डिवाइड हो जाता है दूसरी साइड जाके, और जो डिवीजन में हो वो दूसरी साइड जाके मल्टीप्लाई हो जाता है। तो ये जो टेन अपॉन फिफ्टीन है यहाँ पर, वो फिफ्टीन अपॉन टेन यहाँ बन जाएगा और ये जब जीरो से मल्टीप्लाई होगा तो जीरो ही आ जाएगा। इसका मतलब हमारे पास जो अब बचा वो क्या बचा, सिर्फ ये न्यूमरेटर वाली चीज, यानी कि N upon two minus sixteen plus F one जो कि ब्रैकेट में है हमारे पास सी एफ। अब हम एन की वैल्यू फिल करेंगे। अब एन देखो ध्यान से, ये है ना forty one plus F one, तो इसको फिल करेंगे forty one plus F one upon two minus sixteen plus F one. अब इसको सॉल्व करें, अगर फिर से ध्यान से देखो कि इसके नीचे न्यूमरेटर में, सॉरी डिनोमिनेटर में हमें कुछ नहीं दिया हुआ, एलसीएम लेकर अगर हम सॉल्व करेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारे पास आ जाएगा, जिसमें forty one plus F one तो forty one plus F one ही रहेगा, माइनस ये टू से मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का थर्टी टू और ब्रैकेट ओपन करेंगे तो ये जो प्लस का एफ वन है वो भी माइनस का टू एफ वन बन जाएगा। ये नीचे टू है अभी भी हमारे पास, जिसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और हम इधर लेकर जाएंगे तो वो जीरो से मल्टीप्लाई होकर फिर से जीरो ही बन जाएगा। और हमारे पास सिर्फ जो ये न्यूमरेटर वाली चीज है forty one F one thirty two minus का थर्टी टू एंड माइनस का टू एफ वन, ये बच जाएंगे। अब इनको सॉल्व कर लेंगे तो कुछ इस तरीके से हमारे पास एफ की वैल्यू निकल आएगी। तो I hope कि जो मैंने आज आपको स्पेशल केसेस करवाए हैं, जो इंपॉर्टेंट केसेस Median के केस में करवाए हैं कि किस तरीके से मिसिंग फ्रीक्वेंसीज वाले केस या डिसेंडिंग ऑर्डर वाला केस सॉल्व किया जा सकता है, वो आपको जरूर पसंद आए, आया होगा। प्लीज काइंडली पिछली वीडियोस जो हैं उन, उनसे भी गो थ्रू होइए ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से Median के केस में हमने क्वेश्चंस को सॉल्व करना है, किस तरीके से हमने इंक्लूसिव सीरीज को एक्सक्लूसिव बनाना है, किस तरीके से मिसिंग फ्रीक्वेंसीज निकालनी है, या किस तरीके से हमने ध्यान रखना है कि असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में हमारी सीरीज अरेंज होनी चाहिए। सो आई होप कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा। पसंद आया तो kindly subscribe the channel, like the video and share the video. Thank you so much. Next session में हम एक नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ मिलेंगे। Thank you.